नमस्कार, MEDIAHALCHAL देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ कृष्णा। हम बता दें, इस आज UTTARPRADESH में तीन उपचुनाव हो रहे थे, जिसमें एक लोकसभा का चुनाव था, दो विधानसभा के उपचुनाव हो रहे थे, जिसमें जिसकी काउंटिंग हो रही है और समाजवादी पार्टी सुबह से ही तीनों सीटों पर बढ़त बनाई हुई है। और मैनपुरी में जो डिम्पल यादव की लीड है वो लगभग दो लाख पहुंचने वाली है। वहीं हम आपको बता दें, रामपुर और खतौली में भी समाजवादी पार्टी लगातार लीड बनाते हुए आगे चल रही है। और रामपुर से जो मामला आ रहा है इस समय, इस वक्त की जो बड़ी खबर रामपुर से आ रही है, वहाँ पर बीसवें राउंड के बाद जो मीडिया को अपडेट मिलना बंद हो चुका है, वहां मीडिया को कोई अपडेट नहीं मिल रहा है। और जब बीसवें राउंड की गिनती कंप्लीट हुई है तो समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी आशिम राजा 6000 वोटों से आगे चल रहे थे। वहीं जैसे ही ये घटना समाजवादी पार्टी को पता चली है, समाजवादी पार्टी के ट्विटर हैंडल और उनके फेसबुक पोस्ट से चुनाव आयोग को संज्ञान में लेने के लिए मामला कहा गया। ये बहुत बड़ी खबर है रामपुर से कि जो धांधली का आरोप लगा रही है समाजवादी पार्टी, वहीं बीसवें राउंड के बाद जो अपडेट मिलना मीडिया को बंद हो चुका है। और बीसवें राउंड की जब गिनती कंप्लीट हुई तो वहीं समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी आशिम राजा 6000 वोटों से आगे चल रहे थे। वहीं हम आपको बता दें कि लगातार रामपुर में वोटिंग प्रतिशत भी कम था और रामपुर को लेकर समाजवादी पार्टी के नेता और सुप्रीम कोर्ट भी गए थे, जो कि कल उसकी सुनवाई भी है। लगातार वोटिंग प्रतिशत कम होने के कारण लगातार ये समाजवादी पार्टी प्रशासन के ऊपर आरोप लगा रही थी। प्रशासन के कारण वोटिंग प्रतिशत की जो कमी हुई है, प्रशासन ने जिस तरह से समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं के साथ जो बदसलूकी की है उससे, और जो डर का माहौल था, एक कर्फ्यू जैसा माहौल था रामपुर में, वोटिंग प्रतिशत काफ़ी कम हुआ। लेकिन सुबह से ही समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी आशिम राजा आगे चल रहे थे, लेकिन अचानक बीसवें राउंड के बाद जो मीडिया को अपडेट मिलना बंद हो गया है और इस समय आशिम राजा 6000 वोटों का अंतर है, 6000 वोटों से आगे हैं। लगातार जो वहां पे उन समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता हैं, इस समय रामपुर में समाजवादी पार्टी के विधायक अतुल प्रधान और मनोज पांडे, तमाम सारे नेता रामपुर में मौजूद हैं। लगातार ये आरोप लगा रहे हैं कि आखिर ये मीडिया को अपडेट मिलना क्यों बंद हो गया है, जिसको लेकर समाजवादी पार्टी ने ट्विटर हैंडल से चुनाव आयोग को भी ट्वीट किया है, चुनाव आयोग इसको संज्ञान में ले।